आरएसएस की स्थापना भारत की आज़ादी से पहले 1925 में हुई। देश में हिंदू तब भी थे, लेकिन वो आरएसएस के साथ नहीं, महात्मा गांधी के साथ चले। इस साथ के बदले गांधी ने हिंदुओं की ज़मीन काटकर मुसलमानों को दे दी, वो ज़मीन जो हज़ारों साल से हिंदुओं की थी। क्षणिक आवेश के बाद शांत हुआ देश का हिंदू तब भी गोडसे के साथ नहीं गया, नेहरू के साथ गया। चार दशक बाद 1980 में भाजपा बनी, लेकिन देश का हिंदू तब भी भाजपा के साथ नहीं था, इंदिरा के साथ था, राजीव के साथ था। तब संसद भवन, राष्ट्रपति भवन में रोजा इफ्तार होता था। हिंदू ने कोई ऐतराज नहीं किया। हिंदू तो अपने घर में माता को चूनर चढ़ाकर खुश था। हज के लिए सब्सिडी दी जा रही थी। हिंदू तब अमरनाथ वैष्णो देवी की यात्रा में आतंकियों की गोली खाकर भी खुश था। ट्रेनों में, पार्कों में, बसों में सड़कों को घेर कर नमाज़ होती थी। बेचारा हिंदू खुद को बचा के कच्ची पगडंडी से घर ऑफ़िस निकल जाता था। दिल्ली में सीएए एनआरसी के विरोध में महीनों धरना चला। हिंदू पंद्रह बीस किमी चक्कर लगाकर घर ऑफिसर जाता था, लेकिन फ्री के चक्कर में केजरीवाल को जिताया। भीषण दंगों का दंश झेला। पूरे देश में वक्फ की आड़ में अनगिनत मस्जिदें बन रही थीं। हिंदू को कोई ऐतराज नहीं था, वो तो तब अस्पताल मांग रहा था। जगह जगह मजारें बनाकर ज़मीन कब्जाई जा रही थी। हिंदू उन्हीं मजारों पर माथा टेक कर अपने बच्चों के लिए स्कूल मांग रहा था। फिर एक दिन हिंदुओं ने अपने आराध्य श्री राम जी का अपना एक मंदिर वापस मांग लिया, लेकिन कुछ लोग रावण की तरह अभिमान में डूबे थे। रावण ने कहा था, सीता वापस नहीं करूँगा, ये राम और इसकी वानर सेना क्या ही कर लेगी। कलयुग के रावणों को भी लगा, मंदिर वापस नहीं करेंगे, ये काल्पनिक राम और इसकी वानर सेना क्या कर लेगी। बाबर न तो अयोध्या में पैदा हुआ था और न अयोध्या में मरा था। उसके नाम से मस्जिद देश में कहीं भी बन सकती थी। देश में हज़ारों लाखों मस्जिदों के बनने पर भी हिंदू को ऐतराज नहीं था। उसे चाहिए था तो बस एक मंदिर, लेकिन उसे मिला क्या? माथे पर लगाने के लिए राम भक्तों के रक्त से सनी अयोध्या की मिट्टी, अर्चन के लिए खून से लाल सरयू का जल, अर्पण के लिए ट्रेन की बोगी में जली हुई राम भक्तों की लाशें। अभी तक स्कूल, अस्पताल, नौकरी के सपनों में खोया बहुसंख्यक हिंदू जिद पर अड़ गया। वो उठ खड़ा हुआ, एकजुट हुआ और अपने ही देश में दोयम दर्जे का नागरिक बने रहने का अभिशाप एक झटके में उखाड़ फेंका। बात सिर्फ़ एक मंदिर की थी। आज वो अपना हर मंदिर वापस लेने की जिद पकड़ बैठा है। हिंदुओं ने वो कर दिखाया है जो संसार की कोई भी सभ्यता नहीं कर पाई। न यहूदी अपने धार्मिक स्थल वापस ले पाए, न ईसाई और न पारसी और न ही मुसलमान यहूदियों या ईसाइयों से अपने धार्मिक स्थल वापस ले पाए, लेकिन हिंदुओं ने इनके जबड़े में हाथ डालकर अपने आराध्य का घर वापस ले लिया। मदमस्त वानरों की टोली है, इनके रास्ते में मत आओ।
भले ही आप राजनीति के सर्वोच्च पद पर हो या धर्म के। ये राम की वानर सेना है जो लड़ना भी जानती है और अब जीतना भी। और हां, अयोध्या तो झांकी है, अभी हिंदू राष्ट्र व मथुरा काशी बाकी है।